Hello everyone, welcome to disabilities and associated subjects. Anatomy and physiology of middle ear के बारे में आज हम थोड़ी सी चीज़ें जानेंगे और आउटर ईयर के बारे में हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। Anatomy में हम क्या पढ़ते हैं मैंने आपको बताया है ऑलरेडी। और Middle ear जो होता है वो टेम्पोरल बोन के से के अंदर होता है, ठीक है, टेम्पोरल बोन होती है। उसके बाद हम Middle ear में किन किन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। टिम्पैनिक मेम्ब्रेन आता है Middle ear के अंतर्गत, ऑडिटरी ऑसिकल्स आते हैं, ऑडिटरी मसल्स आती हैं, ठीक है, नर्व्स आती हैं। और ये सिंपल चीज़ है, आपके वाइवा में काम आएगी कि Middle ear में सिक्स वॉल होती हैं, ठीक है। और जो नर्व्स हैं वो आपके एम सी क्यूज़ में आ सकते हैं, वाइवा में पूछ सकते हैं पूछ सकते हैं। तो वेगस नर्व होती है और ऑरिक्यूलो टेम्पोरल नर्व, ये दो नर्व पाई जाती हैं आपके Middle ear में, ठीक है। ये मिडिल टिम्पैनिक मेम्ब्रेन जो पहला इसका पॉइंट है, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन जो Middle ear के अंतर्गत आता है उसको हम ईयर ड्रम भी कहते हैं, जो कि आपके आउटर ईयर और Middle ear को अलग करता है, ठीक है। और इंटैक्ट यानी कि सही आपका टिम्प सही है उसके लिए हम चेक करते हैं। तो जब हम ओटोस्कोप से चेक करते हैं तो उसमें कोन ऑफ लाइट को देखते हैं कि कोन ऑफ लाइट अगर दिख रहा है तो इंटैक्ट है, अगर नहीं दिख रहा है तो चीज़ें थोड़ी सी कुछ और भी आपके कान में प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। ओटाइटिस मीडिया या फिर आपका टिम्प में परफोरेशन है, छेद है, वो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अगर कोन ऑफ लाइट दिखती है तो हम मोस्टली मानते हैं कि आपका जो टिम्प है वो इंटैक्ट है, यानी कि सही है, ठीक है। और हाँ, मेलियस जो आपकी टिम्प से जुड़ा हुआ होता है, जहाँ पे वो जुड़ता है टिम्प से, उसको हम उम्बो बोलते हैं, ठीक है, जो लास्ट पार्ट जो होता है, ठीक है। और ईयर ड्रम के बारे में चीज़ें समझ लेते हैं कि जो उसकी ब्रेथ होती है वो एक बट्टे दस एम एम होती है, ठीक है, वन बाई टेन, ठीक है, या फिर हम इसको zero point one M M भी बोल सकते हैं। Diameter eight to ten M M होता है। ब्रेथ जो होती है वो हमारे बाल का भी एक बाई दस हिस्सा होता है, ठीक है। मास वेट फोर्टीन एम जी होता है, कलर ग्रेइश होता है, ट्रांसलूसेंट होता है, स्मूथ दिखता है आपका टिम्प, ठीक है। लाइट तभी दिखती है उसमें, ट्रांसलूसेंट होता है वो आपका tymp. Made up of thin connective tissues, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यूज से बना हुआ था हमारा ये ड्रम। ऑसिकल्स के बारे में बात करते हैं। ऑसिकल्स क्या होता है, जैसे कि यहाँ लिखा भी हुआ है कि ग्रुप ऑफ थ्री बोन्स, ठीक है, जिसमें आपके मेलियस, इनकस और स्ट्रिप आती है, ठीक है। तो ये तीन बोन होती हैं, बहुत छोटी होती हैं ये साइज़ में, आपको काफ़ी लगता होगा शायद बड़ी होती होंगी, पर बहुत छोटी होती हैं। आपकी फिंगर की टिप पे भी, टिप से थोड़ा और जो पोर्शन ऊपर वाला होता है वहाँ पे एडजस्ट हो सकती हैं तीनों बोन्स। काफ़ी छोटी साइज़ होता है इनका। तो ये कनेक्ट कैसे होती हैं, ये जो आपको मेलियस जो फर्स्ट आपको दिख रही है बोन, तो इसके जो दो पार्ट हैं वो हैंडल्स होते हैं, और जो ऊपर जहाँ मेलियस लिखा हुआ है उसको हम हेड कहते हैं, ठीक है। और इसके जो हैंडल होते हैं वो टिम से जुड़े हुए होते हैं, एक टिम से टच कर रहा होता है पार्ट। इनकस जो होता है इसकी जो पार्ट मेलियस से जुड़ा हुआ है उसको बॉडी कहते हैं, ठीक है। और जो इसकी लॉन्ग लिम्ब जो होती है, लंबी वाली जो, वो आपकी स्टेपीज से जुड़ी हुई होती है, ठीक है। और जो आपको बेस ऑफ स्टेपीज दिख रहा है वो ओवल विंडो से जुड़ा हुआ होता है, जो कि कॉकलिया से जाके जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। ऑसिकल्स में देखिए मेलियस की जो शेप होती है वो हैमर यानी कि हथौड़े जैसी होती है और उसका जो वेट होता है वो ट्वेंटी फाइव एम जी होता है। इनकस की जो शेप होती है वो एनविल जैसी होती है, निहाई जिसको कहते हैं, मोची जो होते हैं जिस पे जूते को ठीक करते हैं ना, कुछ ऐसी शेप होती है इसकी। और इसका जो वेट होता है वो ट्वेंटी सेवन एम जी होता है। और, और स्टेपीज़ की स्पेलिंग यहाँ गलत हो गई है, आप उसको सही कर लीजिएगा। उसकी जो शेप होती है वो घोड़े की नाल इसको हम कह सकते हैं, या फिर कुंडा जो होता है उसकी जैसी शेप होती है, ठीक है। प्रेजेंस कैसे इनकी होती है हमारे कान के अंदर, तो उसको समझ लेते हैं कि देखिए आपको इसमें दिख रहा होगा ये जो ऑरेंज है वो मेलियस को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसका जो हेड वाला पार्ट होता है वो कैसे इनकस से अटैच्ड हुआ होता है, ठीक है। और लॉन्ग लिम्ब जो होती है वो आपकी स्टेपीज से कनेक्टेड होती है। बाकी जो आपका बेस होता है स्टेपीज का वो ओवल विंडो से कनेक्ट होता है। स्टेपीज का हेड जो होता है वो इनकस से जुड़ा हुआ होता है और बेस ओवल विंडो से, ठीक है। और देखिए जो इनकस जो होती है उसका जो लॉन्ग वाला लिम्ब होता है वो कनेक्ट हुआ होता है आपका स्टेपीज से, ठीक है। ये समझना बहुत ज़रूरी है, ये आप इस पिक्चर से समझ सकते हैं। इसके अलावा इसमें और अच्छे से आपको समझ आ जाएगा। बाकी हाँ, इसमें हम कानों में कैविटी भी होती है, टिम्पेनिक कैविटी होती है, ठीक है। और एक होता है एपिटेम एपिटिम्पेनिक रेसिस, ठीक है। अब हम वॉल्स के बारे में जानते हैं, तो कौन-कौन सी वॉल होती हैं, तो नेम कुछ इस तरीके से है कि roof, floor, lateral wall, medial wall, anterior wall और पोस्टीरियर वॉल। इसी के साथ मेन जो चीज़ें हैं वो हम इनको बहुत अच्छे से याद रखें कि जो नर्व्स होती हैं वो ये होती हैं। मसल्स के बारे में बात कर रहे थे, स्टेपीडियस और टेंसर टिम्पेनी होती हैं। अगर हम बात करें ये physiology कैसे होती है, तो देखिए टिम्पेनिक जो मेम्ब्रेन होती है, साउंड वेव जो होती हैं वो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन यानी कि ईयर ड्रम पे हिट करती हैं और साउंड वेव जब वाइब्रेशन में कन्वर्ट हो जाती है हिट करने के बाद, फिर वो ऑसिकल्स के थ्रू, ठीक है, ट्रांसफ़र होती हैं और हमारे कॉकलिया तक उस वाइब्रेशन को पहुंचाती है। अगर हम मसल्स की बात करते हैं तो स्टेपीडियस और टेंसर टिम्पेनी क्या करती है कि अगर लाउड साउंड आता है तो कॉन्ट्रैक्ट यानी कि जो आपका टिम्पेनिक मेम्ब्रेन होती है, जो ईयर ड्रम होता है, उसको सिकोड़ देती हैं ताकि वो जो आवाज़ है वो उसको नुकसान ना पहुंचा पाए, है ना, परफोरेशन जैसी चीज़ों को ना कर पाए। इसीलिए इनका यही काम होता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट कर देती है आपका जो टिम्प होता है उसको। इसी के साथ हम वीडियो को इसी के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं and thank you for listening. If you like the video please share.